नमस्कार, मैं हूं Praveen Gautam. दोस्तों, नए भारत में modi सरकार की गलतियां छुपाने का, पब्लिक को मूर्ख बनाने का और माइंड वॉश करने का नया फॉर्मूला है कि जहां खुली आंखों से भी modi सरकार की गलतियां दिखाई दे, वहां पर भी सवाल पूछने वाली आवाजों को बदनाम कर दो, जैसा कि संसद की सुरक्षा में चूक के मुद्दे पर हो रहा है। सरासर modi सरकार की सुरक्षा व्यवस्था पर गंभीर सवाल खड़े होते हैं, modi सरकार की जवाबदेही बनती है। उसके बावजूद मीडिया कहता है कि देखिए विपक्ष वाले संसद में सुरक्षा की चूक जैसे गंभीर मुद्दे पर सियासत कर रहे हैं। अब सवाल करना भी सियासत हो गया है, पत्रकारों का सवाल पूछना भी आतंकवादी वाला कदम हो गया है और पूरा इकोसिस्टम अब सवाल पूछने वाली आवाजों को बदनाम करने में जुट गया है, चाहे IT cell वाले हों, चाहे मीडिया एंकर हो या बॉलीवुड की अभिनेत्री हो। अब kangana ranaut ने इस मुद्दे में ravish kumar जैसे पत्रकारों को कैसे घसीट दिया। kangana ranaut ने एक Instagram story शेयर की जिसमें दिखाती है कि सागर शर्मा, जो कि संसद में घुसा था, जिसने संसद में धुआं धुआं करने का काम किया, उसने ravish kumar के कुछ पोस्ट शेयर किए होंगे। I am with Ravish Kumar Facebook group का वो हिस्सा है। इसे लेकर कंगना एक स्टोरी शेयर करती है जिसमें ravish kumar की फोटो का भी इस्तेमाल किया है। और क्या कहा kangana ranaut ने? kangana ranaut ने कहा कि हर anti-national और आतंकवादी, मैं आतंकवादी शब्द का इस्तेमाल इसलिए करती हूं क्योंकि अगर आपके अंदर पागलपन और साहस है तो क्रिमिनल गतिविधियां करने के लिए आप आतंकवादी बन जाते हैं, लेकिन अगर आप फट्टू हो तो आपके इरादे तो खतरनाक हैं, लेकिन हिम्मत नहीं हो पाती तो आप सिर्फ anti-national बनकर रह जाते हैं। दोनों समान है, दोनों में कोई अंतर नहीं है। हिंदुओं से नफरत करने वाले हैं और लिबरल से सहानुभूति रखने वाले। दोस्तों, kangana ranaut की पोस्ट के मायने ये हैं कि सागर शर्मा जैसे युवा आतंकवादी हैं और ravish kumar जैसे पत्रकार anti-national और फट्टू हैं। ravish kumar फट्टू हैं, इसीलिए आतंकवादी नहीं बन पाए, यही कहना चाहती है kangana ranaut। अगर ravish kumar फट्टू होते तो आज पीएम modi की वाहवाही करते, modi सरकार का गुणगान करते, आराम से अडानी के चैनल में बढ़िया पोस्ट पर नौकरी कर रहे होते। लेकिन ravish kumar में हिम्मत है तो नौकरी को लात मार दी, यूट्यूब पर सरकार से सवाल पूछने वाली पत्रकारिता कर रहे हैं। अगर ऐसे में सरकार से नाराज कुछ बेरोजगार युवा किसी क्रिमिनल गतिविधि में शामिल हो जाते हैं, उनकी पोस्ट कभी शेयर की हो तो भला उससे ravish kumar का क्या लेना देना। ravish kumar हो या हम जैसे पत्रकार हो, सब सरकार से सवाल करने वाली पत्रकारिता करते हैं, जनहित के मुद्दे उठाते हैं। अगर कल को कुछ युवा इसे शेयर करें और आगे जाकर किसी क्रिमिनल गतिविधि में शामिल हो जाए तो पत्रकारों का भला इसमें क्या दोष है। kangana ranaut दूसरों को फट्टू बता रही हैं, लेकिन kangana ranaut में अगर हिम्मत है तो सरकार से सवाल करे कि modi जी आपकी क्या सुरक्षा के इंतजाम है, जो संसद में स्मोकिंग बम लेकर युवा घुस गए और संसद को धुआं धुआं कर दिया, क्या मजाक बना दिया है संसद की सुरक्षा का। सवाल modi सरकार से होना चाहिए, उल्टा सवाल करने वाली आवाजों को ही बदनाम किया जा रहा है कि देखिए इनकी विचारधारा की वजह से ये युवा बहक गए। यानी पत्रकार सवाल पूछना क्या बंद कर दें।
आप इस तरह सवाल पूछने वाली आवाजों को बदनाम करने के इस खेल को लेकर क्या सोचते हैं, जिसमें अल्टीमेटली उन्हीं लोगों को मूर्ख बनाया जा रहा है जो पीएम modi के भक्त हैं। उन्हें भक्ति से बाहर नहीं निकलने दिया जा रहा। वो चाहते हैं कि वो अंधभक्ति में ही डूबे रहें और ये न देखें कि modi सरकार में कहां चूक हो रही है, रोजगार के मुद्दे पर, सुरक्षा के मुद्दे पर। सिर्फ इतना दिखाया जाए कि देखिए ये चूक हो गई, modi जी को बेवजह बदनाम कर रहे हैं। इन लोगों का इरादा है modi को हमेशा टारगेट पर लेना। तो इस तरह पब्लिक को मूर्ख बनाने का ये सारा खेल है। आप इसे लेकर क्या सोचते हैं, comment बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।